हे दोस्तों, मैं मुकेश और मैं आज बात करने जा रहा हूँ continious casting machine में जो EMS लगे होते हैं, तो EMS क्यों लगाए जाते हैं, क्या पर्पस है लगाने का और वो क्या काम करता है, इसके बारे में आज बात करेंगे डिटेल्स में। तो सबसे पहले CCM के बारे में आपको बता देता हूँ। CCM क्या है? CCM को continious casting machine इसका फुल फॉर्म होता है। और यहाँ पे क्या होता है कि मोल्टन स्टेट में जो स्टील होती है उसको सॉलिडिफाई करके एक शेप में ढाला जाता है, ठीक है। और तो चलिए इसके बाद EMS के बारे में बात करते हैं। EMS का फुल फॉर्म होता है Electromagnetic Stirring. यहाँ पे आप लोग एक इमेज देख सकते हैं, ये EMS है और यहाँ पे कुछ कॉइल्स लगे हैं। इन कॉइल्स को स्ट्रिंग कॉइल्स बोला जाता है और ये मोल्ड EMS है, इसीलिए मोल्ड के सामने लगता है, ठीक है। इसके लेफ्ट साइड में आपको एक इमेज दिख रहा होगा। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जब टंडिस से molten स्टील मोल्ड में आके गिरती है तो यहाँ पे EMS लगे होने के कारण एक रोटेशनल फ्लो होता है molten स्टील का और एक टॉर्क जनरेट होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक टॉर्क, और वो अपवर्ड की डायरेक्शन में लगता है और यहाँ से मेटल सॉलिडिफाई होना स्टार्ट होता है, ठीक है। अब चलिए EMS को थोड़ा सा ब्रीफ में जानते हैं। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि electromagnetic stirring of the liquid steel in continuous casting is primarily used to decrease the extent of the growth of columnar grains. मतलब कि लिक्विड स्टील में जो कॉलमनर ग्रेन्स होते हैं, ग्रेन छोटे-छोटे ग्रेन्स होते हैं, उसके ग्रोथ को एक लिमिट से कम करना, मतलब एक, एक दूसरे से बांधे रखने का काम करता है EMS, ठीक है। और ये जो है लिक्विड स्टील के फ्लो को कंट्रोल कर सकता है, मतलब कि स्टीलर लिक्विड स्टील से कांटेक्ट किए बिना उसके फ्लो को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। अब चलिए इसके टाइप्स के बारे में जान लेते हैं। EMS के कितने टाइप्स होते हैं। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा EMS के तीन टाइप्स होते हैं, मोल्ड EMS, स्टैंड EMS और फाइनल EMS। और ये तीनों EMS अलग-अलग जगह पे लगाए जाते हैं। मोल्ड EMS जस्ट मोल्ड के सामने लगाया जाता है, स्टैंड EMS उसके बाद सेंटर में लगाया जाता है CCM के, और फाइनल EMS उसके बाद लगाया जाता है लास्ट में, ठीक है। तो ब्रीफ में जानते हैं मोल्ड EMS क्या है और क्यों यूज किया जाता है इसको। तो मोल्ड EMS क्यों लगाया जाता है? क्योंकि जो molten स्टील होता है वो सॉलिडिफाई होता है, तो उसके स्ट्रक्चर को इम्प्रूवमेंट के लिए इसको यूज़ किया जाता है, लगाया जाता है, ठीक है। इसके बाद जो ग्रेन्स होते हैं उसको रिफाइनमेंट का काम करता है मोल्ड EMS। उसके बाद सरफेस क्वालिटी को इम्प्रूव करता है। उसके बाद पिन होल और ब्लो होल जो आता है उसको कम करता है, ठीक है। नेक्स्ट है स्टैंड EMS, तो जो मेटल सॉलिडिफाई हो चुकी है ब्लेड के फॉर्म में, ब्लूम के फॉर्म में या फिर स्लैब के फॉर्म में, तो उसके स्ट्रक्चर को और ज़्यादा इम्प्रूव करने के लिए स्टैंड EMS को लगाया जाता है, ठीक है। उसके बाद segregation रिडक्शन, मतलब पृथक्करण को कम करने के लिए, ज़्यादा फैलाव ना हो, जो सॉलिड हो चुका है फिर भी वो फैल सकता है, तो उसके ग्रेन्स को एक दूसरे से बांधे रखने का काम करता है, मतलब पृथक नहीं होने देता है स्ट्रक्चर को। उसके बाद porosity रिडक्शन, मतलब कि जो मेटल होता है सॉलिड हो चुका है तो उसमें भी कुछ छेद टाइप का हो जाता है, तो उसको कम करने के लिए स्टैंड EMS का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट है फाइनल EMS, तो यहाँ पे solidification improvement in central area, मतलब जो सॉलिड हो चुका है ब्लेड, ब्लूम या स्लैब जो भी है, तो उसके सेंट्रल एरिया में जो है मेटल अच्छा से सॉलिडिफाई नहीं हो पाती है, तो उसके सेंट्रल एरिया में जो है सॉलिडिफाई करने का काम करता है फाइनल EMS, ठीक है। ग्रेन्स को आपस में एक दूसरे से बांधे रखता है। उसके बाद segregation रिडक्शन, तो वही है कि इसके स्ट्रक्चर को फैलने नहीं देता है, मतलब कि पृथक्करण जो है उसको कम करता है। उसके बाद सेंट्रल porosity रिडक्शन, मतलब उसके जो सेंट्रल पार्ट होता है, जो ब्लेड, ब्लूम या स्लैब होता है, उसको सेंटर पार्ट होता है, उसमें कुछ छेदा टाइप का हो जाता है, जो पिछले आपको बताया मैं, तो उसको कम करने का काम करता है, ठीक है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट में लिख के बताइएगा, और इस वीडियो से आपको अगर कुछ जानकारी मिली है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.